लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइप को सब्सक्राइब कीजे और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए बीजेपी विधाय गनेशनाइक ने आज एनेमेंसी आयोक से मुलाकात की और कोरोना उपचार इंतजामों की बजाए विकास कारियों के टेंडर में समय बरबाद करने पर प्रशाशन की जम कर खिचाई की उन्होंने कहा कि कोरोना की दूसरी लहर से लोग आज जान गमा रहे हैं कोविड नियंतरन इंतजाम कम पढ़ने लगे हैं ऐसे में महानगरपाली का प्रयाप्त आयोक के सुविधाय उपलब्ध कराने की वजाए टेंडर बाजी में उलजी हुई है पुरो मंत्री गनिशनाइक ने सत्तारूर्ट सरकार पर कोरोना वैक्सिन की सप्लाई पर पक्षपात करने कारोप लगाते हुए चेतावनी दी कि अगर सिस्टम नहीं सुधरा तो वे नईमबाईकरों के लिए आंदोलन भी करेंगे देखे रिपोर्ट जो भी फंड है वो औरोग के सिवा में, एड्लीक केस्टम ने और जो प्रीमांसंच की जो योजना है उसमें खर्चा करो पूर्वा मंत्री और बीजेपी विरायक गनेशनाईक ने आज महानगरपालिका कमिशनर अभिजीत बांगर से मुलाकात की और नईमबई करों के लिए जानलेवा बने कोरोना नियंत्रण में नाकाम प्रशाशन की जम कर खिचाई की गनेशनाईक ने कहा कि आज वेंटिलेटर अक्सिजन बेड़ और आरोगे सुविधाएं कम पड़ रही हैं लेकिन पुर्वसूचना के बावजूद भी मनपा ने जो इंतजाम किये वे सारी आरोगे सुविधाएं आज नाकाम और नाकाफी साबित हो रही हैं उन्होंने नाम लिये भीना सांसद राजन विचारे और मनपा अयुक्त के दोरे पर भी सवाल उठाया और कहा कि आज सड़क और ब्रीज बनाने का वक्त नहीं है बलकि जानलेवा बने कोरोना को रोकने का वक्त है लेकिन महानगर पालिका टेंडर बाजी में उलजी हुई ह उन्होंने चर्चा के दोरान आयुक्त से तलक वहसा में कहा कि टेंडर बाजी बंद करो और उन पैसों से एक हजार वेंटिलेटर मंगाओ ताकि नविम्बई करों की जान को बचाया जा सके मेरा कहना इतना ही है कि अभी टेंडर बाजी बंद करो बस हो गया यह जो पैसा है अरोग के सिवाव में और वेंटिलेटर एक हजार वेंटिलेटर लाओ न आज लोगों को जान जाने से बचाना यह पहला प्रतवे है साथी साथ में एजुकेशन जो बच्चरों का यह भी आगए आगए परत्वना चाहिए नया रास्ता बनाना है और बिज़ बनाना की जरूरत है लेकिन यह प्राइटि नहीं है ये प्राइटि कही है अभी ये पेंडामिक जो वक्त है इस कालकंड में ये दूसरे चीजों को आगे जरूरत का है तेकिन उसके पर आगे सुचा जाएगा आज काली अरोग्य सेवा के जाने है। इंतरन फंड देने में हुआ और अब कोरोना वैक्सीन देने में हो रहा है। उन्होंने सत्तारूर सरकार को इशारों में कहा कि दुस्मनी हम से करो पार्टी से करो लेकिन निम्बई करो कि सेहत और जिंदगी के साथ ऐसा करना बड़ा अन्याय है। गनेशनाइक ने कहा कि जन अप्डेट नहीं है। ठाणा में कल्यान में जो भलेशन है। उसकी तूलना नहीं मुंबई से करें तो नहीं मुंबई को 9900 तो निदी देने के बामले में अपनों को निदी प्लस नहीं है लेकिन वैक्सिन के बारे में अप लोग इस दर का अन्या करोगे तो निदी आपको माफ में करेंगी जनता के प्रतिय एक अन्या की भुमी का ले रहे हैं किसका गुस्ता किस पर निकाल रहे हैं यह गलत है मेरा कहना है कि राजनीती की तोर पर हमारे भी गुस्ता होगा हमारे साथी लोगों पर करो लेकिन जनता को जो भी शुविदा देनी है उसमें कुछ पैरिटी डिफरंट मत रखो यह ऐसा विनंती पत्र पैने मुक्य मंत्री जी को उपमुक के मंत्री जी को आरों के मंत्री जी को और यह आरों के सच्चिवुजी को लिखा है नहीं सुधर नहीं तो हमें एजिटेशन भी करना पड़ेगा इस उसर पर पुर्व महापौर सुधाकर सुनाओने सागर नाईक पुर्व विधायक संदीप नाईक पुर्व महापौर जयवन सुतार वरिष्ट नेता दश्रत भगत समेट तमाम पदाधिकारी भी मौजूद थे यहां वरिष नितादर्शत भगत ने कहा कि सत्तारूर सरकार की कमाउन नियत से ही नईमबई का आरोगे सिस्टम ध्वस्त हो गया है उन्होंने गणिशनाई की निरंतर पहल की सराहना की और कोबिट के अरिंतजामों को ततकाल बहतर बनाने पर जोड दिया राजकरन क्या हो रहा है सत्तादरी हो विरोधक हो जो कुछ है वो स्टेट में हो और किदर भी हो लेकिन आभी इस समय स्टेट गवर्मेंट का जिस तरह से धान होना चाहिए उस तरह से जो धान क्योंकि उन्होंने जब हार कार्पोरेशन या नईमबई कार्पोरेशन ने जो क वो सिस्टम लगाया था, वो सिस्टम किसके कहिने पर निकाले, राजी स्यासन को बताया, राजी स्यासन ने कुछ कांट्रोल किया, राजी स्यासन निर्देश करना चाहिए था, कि वह पर शेकंड वेप आने वाला है, आप सतरक रहो, राजी स्यासन, केंडरी स्यासन हमेशे कह प्रदेश में चालो है उदर अब थर्ड में चालो है अब हम सेकन में तो इसलिए हमारे यह कहना है कि यह आभी जिस तरह से इज़ शिश्टेम है पुरा कोलाप्स है और यह कोलाप्स सिश्टेम में लोगों का जान जा रहा है लोगों का परिशान हो रहा है Bureau Report TV1 India आर दो